आपने कभी रोलर कोस्टर की सवारी की है? कभी ऊपर, कभी नीचे, कभी गोल गोल, कभी कभी तो उल्टा, माने हालात ऐसे बदल जाते हैं, लेकिन थ्रिल माने मजा तो बहुत आता है। आजादी के बाद हमारे देश का जो इतिहास है वो भी इसी एक रोलर कोस्टर जैसा है। कुछ लो पॉइंट जरूर हैं, लेकिन हाई पॉइंट्स उससे कई ज्यादा हैं अगर आप एक मैक्रो लेवल से देखो, अगर दूर से देखो तो। देश की 75th independence day पर Deshbhakt की ओर से एक स्पेशल टू पार्ट प्रेजेंटेशन, जहां हम 75 ऐसे ऐतिहासिक पलों को याद करेंगे जिसपे हमें गर्व है। वो पल जिसने हमारा सीना गर्व से चौड़ा कर दिया, वो पल जिन्होंने देश को एक अलग ही पहचान दी और इंडिया को one of the super powers of the world बनाया। शुरू करते हैं संविधान से। हमारी डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा अचीवमेंट देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की निगरानी में बना हमारा संविधान, देश को जात पात और धर्म से ऊपर रखने वाला संविधान, हमारी नेशनल यूनिटी और हमें ग्लोबल सुपर पावर बनाने की नींव हमारी संविधान से शुरू हुई। हॉकी 1948 ऐतिहासिक इसलिए क्योंकि आजादी के बाद पहली बड़ी इंटरनेशनल अचीवमेंट्स में से एक इसे गिना जाता है। सिर्फ 70 मिनट थे, जी हां 70 मिनट किशन लाल और उनकी हॉकी टीम के पास थे Independent India को ओलंपिक्स में पहला गोल्ड मेडल जिताने के लिए। अपनी गुलामी की जंजीरों को तोड़ चुका हिंदुस्तान ने ब्रिटेन को ब्रिटेन में ही जाकर 4-0 से फाइनल्स में हराया, घर में घुस के मारा। नंबर तीन, यूनिवर्सल फ्रेंचाइज। आजाद हिंदुस्तान में हर नागरिक को वोट देने का हक पहले इलेक्शन से ही हमें मिला। इसका मतलब करोड़ों खरबों वोट्स। दुनिया ने कहा तुमसे ना हो पाएगा बेटा। 25 जनवरी 1950 को इलेक्शन कमीशन का गठन हुआ और लगभग एक साल में हुआ चमत्कार। ना ही नोट से, ना ही चोट से, ना ही दूसरों में निकालने के खोट से इंडिया ने अपने आप अप्रैल 1952 में पहले इलेक्शंस करवाए और हमारा पहला लोकसभा बना। नंबर चार, इंडियन रेलवेज। देश में रोज दो करोड़ चालीस लाख से ज्यादा लोगों को ट्रांसपोर्ट करने वाला, 20 करोड़ टन से ज्यादा सामान ढोने वाला इंडियन रेलवेज आज दुनिया में लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क में से एक माना जाता है। साथ ही साथ ये वर्ल्ड की टॉप 10 एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कंपनीज में भी आता है। नंबर पांच, मोनोतोष रॉय। ऐश्वर्या राय, सुष्मिता सेन का तो नाम सुना, लेकिन राय साहब कौन है भाई? घूमते घूमते इंडिया के मोनोतोष रॉय 1951 में यूके पहुंच गए और अपने 45 इंच की छाती और 16.5 इंच के डोले शोले से वहां के ऑडियंस को इंप्रेस किया और ग्रुप थ्री एमेच्योर डिवीजन में मिस्टर यूनिवर्स बन गए। नंबर छह एसबीआई। बैंक्स की बात करें और एसबीआई का नाम ना ले, ये कैसे हो सकता है? फर्स्ट जुलाई 1955 को इंपीरियल बैंक और कई स्टेट ओन्ड या स्टेट पार्टनर्ड बैंक्स की मदद से बना एसबीआई। आज करीब 22,000 ब्रांचेस, 62,000 एटीएम्स, 45 करोड़ कस्टमर्स हैं एसबीआई के पास। बने अगर आप 45 करोड़ समझे तो दो पाकिस्तान एसबीआई कस्टमर्स के अंदर ही समा जाएंगे। नंबर सात एलआईसी। 1956 में करीबन 245 इंश्योरेंस कंपनीज को जोड़कर इंडिया का सबसे बड़ा इंश्योरेंस कंपनी एलआईसी बनाया गया। 2000 से ज्यादा ब्रांचेस, एक लाख से ज्यादा एम्प्लॉइज, 28 करोड़ से ज्यादा पॉलिसीज इशू करने वाला एलआईसी की एसेट मैनेजमेंट 500 बिलियन डॉलर्स से ज्यादा है। आजादी से लेकर आज तक एलआईसी देश के लोगों को इंश्योरेंस कवरेज देता है, उन्हें चैन की नींद सोने देता है। और ना ही देश का काम चलेगा नंबर आठ के बिना आईआईटी, आईआईएम एंड एम्स। 1956 में देश को आईआईटी और एम्स जैसे इंजीनियरिंग और मेडिकल इंस्टीट्यूशंस, प्रीमियम इंस्टीट्यूशंस मिले और 1961 में मिला मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट आईआईएम। देश के इन प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस में पढ़ने वाले बच्चे आज पूरे विश्व में हिंदुस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। माचिस की डब्बी से लेकर न्यूक्लियर मिसाइल तक बनाते हैं ये ग्रेजुएट्स। न्यूक्लियर पावर, वैसे तो न्यूक्लियर पावर की अहमियत इंडिया को बहुत पहले से ही समझ में आ गई थी, इसीलिए आजादी के कुछ ही साल बाद 1956 में भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के ट्रॉम्बे कैंपस में देश का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर बना। इसके मदद से बने रेडियो आइसोटोप के इस्तेमाल मेडिकल एप्लीकेशंस में हुए, एग्रीकल्चर एंड फूड रिसर्च में भी किया गया। नंबर टेन, सोनी लिव पर आपने एक सीरीज बड़ी फेमस सी देखी होगी, स्कैम 1992। लेकिन यहां हर चीज स्कैम नहीं है। जिस स्टॉक मार्केट की बात यहां की गई है सीरीज में, उसकी एस्टैब्लिशमेंट हुई थी 1957 में। आज वही बीएसई हमारे इकोनॉमिक पावर का एक प्रतीक है। इस पे हजारों कंपनीज लिस्टेड हैं और यह दुनिया के टॉप टेन एक्सचेंजेस में गिना जाता है with a market capitalisation of 1.7 trillion dollars. सोचिए कितना आदान प्रदान, कितना एक्सचेंज होता है यहां। नंबर 11, मिहिर सेन। 1958 में इंडियन स्विमर मिहिर सेन ने ह्यूमन एंड्योरेंस की मिसाल दी। 14 घंटे से ज्यादा इंग्लिश चैनल में तैर कर उन्होंने इंग्लिश चैनल को क्रॉस किया। मिहिर सेन एक साल में पांच ओशंस तैरने वाले दुनिया के एकमात्र स्विमर तब बने। 1966 में उन्होंने Palk Strait, Straits of Gibraltar, Bosphorus, Panama Canal वगैरह सब कुछ तैर डाला। Guinness book of world record में अपना नाम भी रजिस्टर किया। डीआरडीओ, सिर्फ पानी ही नहीं हवा में भी उड़ने में इंडियंस ने नायाब अचीवमेंट पूरा किया। 1958 में बने डीआरडीओ ने हमारे देश के डिफेंस को नई मजबूती दी।
अग्नि और पृथ्वी जैसे मिसाइल्स, तेजस जैसा light combat aircraft, multi barrel rocket launcher और ऐसे wide range of armaments and unmanned aircraft DRDO ने बनाया है। हमारे देश को सुरक्षा देने का बहुत अहम काम किया है। अब अनलकी तेरह पे आ जाते हैं। हमारे लिए नहीं, पोर्चुगल के लिए मिलिट्री स्ट्रेंथ मजबूत करने का फायदा इंडिया को तुरंत मिला। एक्चुअली कई साल से पोर्चुगीज पावर के अधीन रहने के बाद 1961 में इंडिया ने गोवा में अपना वर्चस्व वापस कायम किया। 450 इयर्स पोर्चुगीज रूल के बाद गोवा आजाद हुआ और उसके बाद आमिर सैफ और अक्षय खन्ना गए। उनका दिल चाहा कि वो गोवा जाएं और उसके बाद तो खैर पूरा देश और पूरे देश की युवाई गोवा जाती रहती है। नंबर चौदह, सुनील दत्त। 1964 में बनी बॉलीवुड मूवी यादें दुनिया की पहली फुल लेंथ फीचर फिल्म बनी जिसमें सिर्फ एक एक्टर था। इसे Guinness book of world record में भी दर्ज किया गया। अफसोस यह है कि बॉलीवुड आजकल इतने एक्सपेरिमेंट्स नहीं करती है, इसलिए फ्लॉप होती रहती है। नंबर पंद्रह, 1965 वॉर, इंडियन आर्मी ने पाकिस्तान के हमले का सामना किया और उन्हें जंग में हराया। इस युद्ध में इंडिया ने पाकिस्तान के 70 से ज्यादा एयरक्राफ्ट, 500 से ज्यादा टैंक्स मार गिराए। फाइनली अपने हार से परेशान पाकिस्तान ने ताशकेंत में इंडिया के साथ समझौता किया। वही ताशकेंत जहां प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री की रहस्यमय मौत भी हुई। 1966 सिर्फ जंग ही नहीं, ब्यूटी टाइटल्स में भी इंडिया ने दबदबा बनाया अपना विश्व में। 1966 ब्यूटी कॉन्टेस्ट में रीता फारिया देश की पहली मिस वर्ल्ड बनी और फिर 1994 में सुष्मिता सेन और मिस यूनिवर्स और 1994 में ही ऐश्वर्या राय मिस वर्ल्ड भी बनी। ग्रीन रेवोल्यूशन 1964, 65 और 65, 66 में इंडिया ने दो सिवियर ड्राउट्स देखे और इस समय इंडिया की बढ़ती आबादी से भी बहुत लोग चिंतित थे। ग्रीन रेवोल्यूशन उस समय आया एक चमत्कार बनके। हाई यील्डिंग सीड्स की मदद से हमने अपने क्रॉप्स के प्रोडक्शन को काफी हद तक बढ़ाया। इस रेवोल्यूशन की वजह से वीट पर हेक्टर यील्ड 850 केजी से जाकर 2200 केजी तक पहुंच गई। नंबर 18, 1968 में पंडित रविशंकर ने ग्रैमी अवार्ड जीता, जो कि इंडिया का पहला ग्रैमी अवार्ड था। इसके बाद इंडिया ने ग्रैमी अवार्ड्स की तो मानो बहार ला दी। गुलजार या रहमान, जाकिर हुसैन, सबको फिर उसके बाद ग्रैमी मिला। 1969 में बने इसरो ने इनकोस्पार को रिप्लेस किया। इसरो का फॉर्मेशन किया गया था इंडिया को वर्ल्ड क्लास एक एलीट स्पेस क्लब में शामिल करने के लिए। उस समय तो दुनिया हमारे ऊपर हंसी, इसरो को तो एक मजाक समझा जब इनिशियल उनके रॉकेट लॉन्चेस फेल होने लगे। लेकिन फिर दुनिया ने और दुनिया को मजाक बना के रखा है इसरो ने, जब एक ही रॉकेट में हमने 104 सैटेलाइट्स लॉन्च किए। साथ ही साथ मंगलयान लॉन्च करके हम मार्स तक पहुंच गए हैं at a very low cost. Number 20, nationalisation of our banks. India की इकोनॉमी को पटरी पर लाने और लोन्स और बाकी बैंकिंग बेनिफिट्स घर घर पहुंचाने के लिए बैंकिंग को नेशनलाइज कर दिया गया 1969 में और इसके बाद काफी हद तक फार्मर्स और अलग-अलग सेक्टर्स को बैंकिंग और लोन का फायदा पहुंचा। व्हाइट रेवोल्यूशन, जो देश एक समय मिल्क डेफिशिएंट था वो दुनिया का लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर कैसे बन गया? All thanks to Verghese Kurien और उनके द्वारा लाया गया 1970 में व्हाइट रेवोल्यूशन। तीन मेन बातें हैं जो व्हाइट रेवोल्यूशन ने कवर की कि मिल्क की प्रोडक्शन इंक्रीज की जाए, रूरल इंडिया में मिल्क कंजम्पशन बढ़े और कंज्यूमर तक मिल्क अच्छे प्राइस अच्छे दाम में पहुंचे। नंबर 22, एक ऐतिहासिक डेवलपमेंट, आजादी के बाद बना ईस्ट एंड वेस्ट पाकिस्तान और बीच में इंडिया। लेकिन यह एक्सपेरिमेंट पाकिस्तान के लिए तब फेल होने लगा जब ईस्ट पाकिस्तान का एक्सप्लॉयटेशन हुआ और लैंग्वेज जैसी चीजें उन पर थोपी गई बाय वेस्ट पाकिस्तान। बांग्लादेश का एक्सप्लॉयटेशन देख इंडिया ने वहां के रेजिस्टेंस फोर्स मुक्ति बाहिनी को असिस्टेंस दी और फिर जब पाकिस्तान ने हम पर ही धावा बोल दिया तो उसे भी सबक सिखाया। 16 दिसंबर 1971 में पाकिस्तान आर्मी ने सरेंडर किया और एक नए देश का जन्म हुआ, बांग्लादेश। नंबर 23, पोखरन। 1974 में इंडिया ने अपनी स्ट्रेंथ और मजबूत करने के लिए पोखरन में पहला न्यूक्लियर टेस्ट किया। स्माइलिंग बुद्धा के कोड नेम से हुए इस टेस्ट में इंडिया को दुनिया का सिक्स्थ न्यूक्लियर पावर बनाया। माने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट कंट्रीज के बाद न्यूक्लियर स्ट्रेंथ सिर्फ इंडिया के पास तब हुई। 1975 में ही कॉस्मोस नामक लॉन्च व्हीकल की मदद से इंडिया ने आर्यभट्ट नाम का सैटेलाइट स्पेस में पहुंचाया। इससे solar physics, x ray, astronomy, agronomy के फील्ड में एक्सपेरिमेंट्स हुई और हमें काफी मदद हुआ। पॉइंट नंबर 25, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 25, 26, 27 और 28 में right to freedom of religion तो मेंशन्ड है ही, जो हमारे देश को सेक्युलरिज्म वो दर्शाता है। लेकिन इसके बाद 1976 में फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सेक्युलर वर्ड को भी जोड़ दिया गया। वैसे तो हमारा संविधान पूरा ही सेक्युलर है, लेकिन अब इसके इंट्रो माने इसके बायो में भी सेक्युलरिज्म शब्द ऐड कर दिया गया। इंडियन इंडिपेंडेंस के बाद सबसे बड़ा प्रोटेस्ट था जेपी आंदोलन, जो शुरू हुआ 1974 में। भ्रष्टाचार और बेकार गवर्नेंस से त्रस्त होकर जयप्रकाश नारायण ने नेशन वाइड प्रोटेस्ट लॉन्च किए। जवाबी कार्रवाई में कांग्रेस ने लगाई इमरजेंसी, लेकिन इमरजेंसी हटने के बाद पहली बार नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट देश में आई और उसके बाद कांग्रेस की हालत खस्ता ही होती रही। स्मॉल पॉक्स इरेडिकेशन 1974 में स्मॉल पॉक्स एक एपिडेमिक हुआ था और देश में 15,000 से ज्यादा लोगों की जानें गई थी। इस भीषण बीमारी से इलाज के लिए इंडिया ने ऑपरेशन जीरो लॉन्च किया और 1979 में इंडिया ने स्मॉल पॉक्स को इरेडिकेट कर दिया। मास वैक्सीनेशन में इंडिया का पहला मेजर अचीवमेंट रहा। 1982 में आया देश में कलर टीवी और आज हमारे देश में 20 करोड़ से भी ज्यादा टीवी सेट्स हैं और हजारों चैनल्स में अलग-अलग लैंग्वेज में दुनिया भर के न्यूज और एंटरटेनमेंट आपको मिलता है। नंबर 29, टीवी मिलने के साथ हमें बापू पर बनी मूवी गांधी भी दिखी और उसमें काम करने वाली कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथाया का काम लोगों को बहुत पसंद आया। इसीलिए भानु अथाया को 1983 में इंडिया का पहला ऑस्कर अवार्ड मिला।
आज के डेट में रसूल पुकुट्टी, सत्यजीत रे, गुलजार, ए आर रहमान को भी ऑस्कर मिल चुका है। ए आर रहमान को तो दो दो ऑस्कर। 1983 में जब इंडिया की टीम इंग्लैंड पहुंची अपना तीसरा वर्ल्ड कप खेलने के लिए, तो उनके पास वर्ल्ड कप में अपने अचीवमेंट्स गिनाने के लिए बस एक ही जीत थी, 1975 में ईस्ट अफ्रीका को हराना। और इस वर्ल्ड कप में पहला ही मैच लास्ट दो बार वर्ल्ड कप चैंपियन जीतने वाली वेस्ट इंडीज से हमने हार भी दिया। फिर लेकिन एक के बाद एक हमने ऐसा मैच जीतना शुरू किया और इंडिया पहुंची फाइनल में, जब वेस्ट इंडीज को उन्होंने हराया। पहली बार इंडिया ने कपिल देव की कप्तानी में वर्ल्ड कप उठाया। नंबर 31, हमारे देश के गणतंत्र को ग्रास रूट लेवल तक पहुंचाने के लिए प्राइमरी एजुकेशन, हेल्थ केयर जैसी बेनिफिट्स गांव-गांव तक पहुंचाने के लिए 1983 में सेवेंटी थर्ड पंचायती राज अमेंडमेंट लाया गया। गांव के डेवलपमेंट के लिए एक अहम कदम यह था। विंग कमांडर राकेश शर्मा ने एयरफोर्स में अपना जलवा तो दिखाया ही था। 1984 में सोवियत इंटरकॉस्मोस का हिस्सा बने, सोयूज टी इलेवन में स्पेस में गए और स्पेस में जाने वाले पहले इंडियन बने। उन्होंने वही देखा स्पेस में जो हमें जमीन पर भी दिखता है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। स्पेस क्रिकेट के बीच घरों में भी टीवी सेट्स आने लगे और लोग मूवीज और न्यूज बड़े प्यार से देखने लगे। इसी वक्त 1984 में इंडिया की पहली टीवी सीरीज आई हम लोग। मनोहर श्याम जोशी की राइटिंग, वासुदेव कुमार की डायरेक्शन में बनी ये सोप ऑपेरा 17 महीने तक चली और गवर्नमेंट चैनल की बोरिंग प्रसारण से बिल्कुल अलग थी, क्योंकि टेक्निक था अलग, टेक्निक था एंटरटेनमेंट के साथ एजुकेशन दोनों। ए, Deshbhakt पे हम यही तो करते हैं वैसे। भाई टीवी देखना जरूरी है लेकिन पढ़ना भी जरूरी है, इसीलिए तो इंडिया में 1985 में Indira Gandhi national open university या इग्नू की स्टैब्लिशमेंट हुई, स्थापना हुई, सिर्फ दो प्रोग्राम और 4500 स्टूडेंट्स के साथ। आज यही इग्नू 30 लाख स्टूडेंट्स को पढ़ाती है नेशनली, इंटरनेशनली, और दुनिया की सबसे नंबर 1 लार्जेस्ट ओपन यूनिवर्सिटी मानी जाती है। नंबर 35, दुनिया को चेस देने वाले हमारे देश ने दुनिया को विश्वनाथन आनंद भी दिया और पूरे विश्व को बता दिया कि खेल बनाने वाला और खेल में बाजी मारने वाला एक ही देश हो सकता है। 1998 में विश्वनाथन आनंद चेस के ग्रैंड मास्टर बने। 2006 में उनकी रेटिंग 2800 लाने वाले वो दुनिया के सिलेक्टेड चेस चैंपियंस में वो शामिल हुए। तो ये तो थे कुछ ऐसे मोमेंट्स, और मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आजादी से लेकर 1990 तक और ऐसे मोमेंट्स नहीं हुए जिससे हमें काफी गर्व हुआ, लेकिन ये ऐसे कुछ जरूर मोमेंट्स थे। पार्ट 2 में हम देखेंगे 1990 से लेकर आज तक के डेट में ऐसे और क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुई। लेकिन आशा करता हूं कि पार्ट 1 में ये सारे डेवलपमेंट्स देख के आपको एक चीज तो समझ में आ गया होगा कि देश में वृद्धि, देश में प्रोग्रेस हमेशा हो रहा है, हो रहा था और होता रहेगा। Do wait for part 2.
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।